अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट सी रेसिपी लेकर आई हूँ, TikTok viral pasta recipe. Spicy pasta है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है और इसका टेस्ट भी जो होता है ना वो एकदम डिफरेंट सा होता है। तो आप लोग ज़रूर बनाइए इसे और मुझे अपने फ़ीडबैक दीजिए। तो चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, पास्ता बॉईल करेंगे। वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून इसके अंदर जाएगा ऑयल और इतना हमें बॉईल करना है कि पास्ता अच्छे से कुक हो जाए। जब हम बॉईल करेंगे तो इसका एक कप जितना पानी निकाल कर हम साइड पर रख लेंगे। पास्ते का पानी हमें निकाल के साइड पर रख लेना है। एक पैन में हमें थ्री टेबल स्पून ऑलिव ऑयल डालना है। अगर नहीं है तो सिंपल सा ऑयल भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। अब हमने तीन गार्लिक को चॉप करके इसके अंदर डाल देना है, यानी तीन जवे लहसुन के हमने इसके अंदर चॉप करके डाल देने हैं और थ्री टेबल स्पून इसके अंदर जाएगा टमाटो पेस्ट। टमाटो पेस्ट डालना है हमें, इसके अंदर टमाटर पीस के नहीं डालना है। पेस्ट से इसका टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है। अब गार्लिक और टमाटर को हमें बहुत अच्छे तरीके से पंद्रह मिनट के लिए भूनना है और जब भी आपको इसके अंदर पानी की ज़रूरत लगे आपने पास्ता का पानी इसके अंदर ऐड करते जाना है थोड़ा थोड़ा करके और पंद्रह मिनट के लिए इसे अच्छे तरीके से भूनना है। जब ये पेस्ट अच्छे से भुना हुआ होगा तब आपका जो है ना पास्ता बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। इसके लिए हमें इसे बहुत अच्छे से भूनना है। तो मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए बहुत अच्छे तरीके से भून लिया। अब इसके अंदर जाएगी क्रीम। तो इसके अंदर मैंने थिक वाली क्रीम ली है, 250 एम एल इसके अंदर जाएगी थिक क्रीम। तो अगर आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा पास्ता का पानी और फिर हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो बहुत अच्छे तरीके से हमें इसे मिक्स करना है। देख सकते हैं टमाटर बहुत अच्छे से भुना है। अब हम इसके अंदर डालेंगे one teaspoon chilli flakes, one teaspoon काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून इसके अंदर जाएगा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं और वन टीस्पून इसके अंदर जाएगा ड्राई ऑरिगेनो। और फिर हम डालेंगे आधा कप मोज़रेला चीज़। अगर आपके पास पार्मेजान चीज़ है तो आप वो भी डाल सकते हैं। फिर हमें क्या करना है, अच्छे तरीके से मिक्स करना है और फिर इसी तरीके से हमें दो मिनट इसे पकाना है। अब आपने देखा दो मिनट से बहुत अच्छे से मसाला पक रहा है। अब हम इसके अंदर डालेंगे टू टेबलस्पून जितना पास्ता का पानी और फिर हम इसके अंदर पास्ता ऐड कर देंगे और फिर अच्छे तरीके से मिक्स करना है। बहुत डिफरेंट सा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये पास्ता, तो आप लोग इसको ज़रूर बनाइए और ज़रूर ट्राई कीजिए। फिर हम इसके अंदर डालेंगे वन टीस्पून चिली फ्लेक्स।
हाफ़ टी स्पून इसके अंदर जाएगा चिली फ्लेक्स, स्पाइसी है तो हाफ़ टी स्पून और जाएगा। और इसके अंदर जाएगा हाफ़ टी स्पून ऑरिगेनो और इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा पासले, अगर नहीं है तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं आप। और फिर इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा चीज़, मोज़रेला चीज़ हम इसके ऊपर थोड़ी सी डाल देंगे और फिर इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत टेस्टी है, बहुत डिफरेंट सा है, ज़रूर बनाइए। मुझे बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। दुआओं में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।